एवरीवन, इस वीडियो में मैं आपको Amethyst crystal के पहनने के फ़ायदे बताऊंगा और अगर आप Amethyst crystal को वियर करते हो तो इसके आपको क्या Benefits मिलेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप Amethyst पहनना चाहते हो तो Amethyst का BRACELET आता है, Amethyst की माला भी आती है। जो लोग Amethyst का BRACELET नहीं पहन सकते Amethyst की माला को यूज़ कर सकते हैं। वरना तीसरी चीज़, Amethyst का ये एक लॉकेट बनवा के भी इसको पहन सकते हैं, या फिर इसका ये जो टम्बल है हार्ट शेप में, इसे अपने पास रख सकते हैं। चौथा, इसके BRACELET का भी एक और दो फॉर्म आती है, ठीक है। तो जो लोगों को वैसे BRACELET पहनना पसंद नहीं है वो इस स्टाइल के BRACELET को भी वियर कर सकते हैं। और Amethyst के मैं सबसे पहले आपको ये बेनिफिट बताना चाहता हूँ कि Amethyst क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर ना बहुत सारे चक्र होते हैं, उसमें से मेन सबसे ऊपर होता है क्राउन चक्रा। तो Amethyst क्या करता है, आपके क्राउन चक्रा को ना बैलेंस कर देता है, एक्टिवेट कर देता है। तो जो लोग भी मतलब लाइक लाइफ में बहुत डिस्टर्ब हैं, कंफ्यूज्ड हैं, अपनी लाइफ में क्या डिसीजन लेनी चाहिए, कैसे एक्शन लेने चाहिए, क्या करना चाहिए, उन्हें समझ नहीं आ रहा, उस कंडीशन में भी आप Amethyst को वियर कर सकते हो। ये बेसिकली हमारे क्राउन चक्रा यानी कि हमारे ब्रेन के जो चक्कर होते हैं उसे एक्टिवेट करता है। तो जो भी इंसान इस crystal को एनर्जाइज करके अपने पास रखता है या एनर्जाइज crystal वियर करता है, पहनता है माला की फॉर्म में, BRACELET की फॉर्म में, उसको ये बेनिफिट मिलेगा कि उसका क्राउन चक्रा एक्टिवेट हो जाएगा। और क्राउन चक्रा एक्टिवेट होते ही उसकी फोकस पावर इम्प्रूव हो जाएगी। तो जिन लोगों की मेमोरी शार्प नहीं है और वो अपनी मेमोरी को शार्प करना चाहते हैं तो वो Amethyst को वियर कर सकते हैं, उससे उनकी मेमोरी शार्प हो जाएगी, यानी कि उनका दिमाग तेज़ चलने लगेगा। उनकी अगर याददाश्त कमज़ोर हो रही है तो याददाश्त स्ट्रांग हो जाएगी। साथ ही साथ ये हमारे क्राउन चक्र को एक्टिवेट करता है। तो अगर आपके बच्चे हैं या आप बच्चे हो, स्टूडेंट हो और याद नहीं रहता, मेमोरी लॉस होती है, तो उस कंडीशन में तो सबसे बेस्ट crystal ये है। दूसरा, जिन लोगों को किसी भी तरीके की कोई addiction है, लत लगी हुई है, जैसे कि ड्रिंक, स्मोक या एनी अदर addiction, कोई भी addiction हो सकती है और वो उस addiction को छोड़ नहीं पा रहे, तो इस crystal BRACELET को, माला को आप डेफिनेटली वियर कर सकते हो। और अगर आप अपनी लाइफ में बहुत हार्ट ब्रेक हो गया है, एनजाइटी, डिप्रेशन है, love रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो या तो आप अपने हार्ट चक्रा को बैलेंस करके उस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हो, वरना अपना क्राउन चक्रा दिमाग से डिसीजन लेके अपने दिमाग वाले चक्रा को एक्टिवेट करके भी उस प्रॉब्लम को दूर कर सकते हो। और अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं, कोई भी क्वेरी है, तो उसके लिए आप दिए गए नंबर पे मुझे कॉल कर सकते हैं, मैं आपको गाइड कर दूंगा। Thank you for watching this video.